इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे APOLLO TYRES के बारे में, जिसने कि अपने क्वार्टर टू के नंबर्स की अनाउंसमेंट कर दी है। तो रिजल्ट्स के अलावा अंदर कोई भी अनाउंसमेंट नहीं है। तो पहले पॉइंट में रिजल्ट्स है, then raising of funds देखने को मिला है जो कि टेन थाउजेंड मिलियन का है। तो चलिए देखते हैं इस बार नंबर्स कैसे रहे। तो डिविडेंड, बोनस या फिर स्प्लिट के रिगार्डिंग हमें अंदर कोई भी आउटकम देखने को नहीं मिल रहा है। और मार्केट एस्टिमेट की अगर बात करें तो वो भी मिसिंग है, किसी भी ब्रोकर ने नहीं दिया था। तो सारे फिगर मिलियंस में, इन करोड़ में बात करेंगे हम लोग। डिस्कस करेंगे कंसोलिडेटेड अर्निंग्स। क्वार्टर टू का डेटा है, वन का है, then last year quarter two के अर्निंग्स आपको थर्ड कॉलम में देखने को मिलेंगे। तो सीधा बात करते हैं कंपनी की टोटल इनकम की। अगर आपने अभी तक चैनल को सपोर्ट नहीं किया तो प्लीज़ इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो yearly income sixty three hundred crore से सिक्सटी फोर पे आ गई, क्वार्टरली सिक्सटी थ्री हंड्रेड से सिक्सटी फोर हंड्रेड करोड़ पे। तो टोटल इनकम आपको क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों ही जगह कंपनी की बढ़ती हुई देखने को मिलेगी। इनकम बढ़ी तो एक्सपेंसेस की बात करें जो कि फिफ्टी सिक्स हंड्रेड से सिक्स थाउजेंड पे आ गए, क्वार्टरली फिफ्टी नाइन से सिक्स थाउजेंड करोड़ पे। Then discuss करते हैं कंपनी को टोटल प्रॉफिट या loss for the period after all the adjustment कितना हुआ। तो लास्ट ईयर क्वार्टर टू में फोर सेवेंटी फोर करोड़ का प्रॉफिट था, वो इस बार टू नाइन्टी सेवन पे आ गया, और क्वार्टर वन में थ्री हंड्रेड टू करोड़ के प्रॉफिट थे, वो टू नाइन्टी सेवन पे आ गए। तो इस बार के जो APOLLO TYRES के प्रॉफिट है दोस्तों, क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों ही जगह हमें डाउन देखने को मिल रहे हैं। सेम रिफ्लेक्शन ई पी एस में प्रॉफिट कम है तो ई पी एस भी सेवन से फोर पे आ गया ईयरली, और फोर पॉइंट सेवन सिक्स से फोर पॉइंट सिक्स एट पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर। तो जिस तरीके से प्रॉफिट कम हुए, सेम ई पी एस में भी गिरावट देखने को मिल रही। तो ओवरऑल दोस्तों इस बार के नंबर्स कुछ खास नहीं है, बिल्कुल मार्केट का भी एक नेगेटिव रिएक्शन होगा और शेयर प्राइस में गिरावट आ सकती है। तो आपके पास APOLLO TYRES के कितने शेयर्स हैं कमेंट सेक्शन में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।